Hello friends, subscribe to our channel Pharma for You and hit the bell icon for regular pharmacy updates.
Hello friends, welcome to Pharma for you again. आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं Pharmacist Vacancy की, जो कि निकली है ECHS के अंदर। ECHS यानी कि ex serviceman contributory health scheme, polyclinics के अंदर ये वैकेंसी होती है और इनके हेडक्वार्टर्स ऑल ओवर इंडिया होते हैं। पर ये जो वैकेंसी है ये निकली है under the jurisdiction of station head headquarters Chennai के अंदर। ओके, तो ये सारी वैकेंसीज जो भी हैं वो हैं चेन्नई के लिए और ये प्योरली कंट्रेक्चुअल वैकेंसीज़ हैं 11 और 12 मंथ्स के लिए। तो जो भी स्टूडेंट्स अभी वहीं पे अवेलेबल हैं, आसपास अवेलेबल हैं और वो जॉब की सर्च में हैं, तो वो एक ये जॉब एक्सपीरियंस के लिए कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। सो, ये जो वैकेंसी है ECHS की है, यानी ex serviceman contributory health scheme polyclinics के लिए, जो कि है चेन्नई के अंदर। और ये डिफरेंट प्लेसेस के लिए वैकेंसीज हैं जो कि हम आगे डिस्कस करने वाले हैं। तो इसमें आप देखिए प्योरली मेंशन है ECHS invites application for the following appointments from ex servicemen and civilians. देखिए इसमें मेंशन है एक्स सर्विसमैन भी अप्लाई कर सकते हैं और सिविलियंस भी अप्लाई कर सकते हैं। इन केस एक्स सर्विसमैन अप्लाई करते हैं तो प्रायोरिटी उन्हीं को दी जाएगी, में एलिजिबल होते हैं। सो अगर आप ECHS में एक एक्सपीरियंस लेना चाहते हैं तो इसे फॉर्म को फिल कर सकते हैं। अगर आप ECHS का एक एक्सपीरियंस लेना चाहते हैं तो ये बहुत ही अच्छी वैकेंसी है, आप एक साल के लिए यहाँ पर जॉब कर सकते हैं। जो शॉर्ट लिस्टेड कैंडिडेट्स होंगे they will be called for interview, वो आपको एसएमएस या ईमेल के थ्रू पता लगेगा। और employment period for ex serviceman will be 12 months and for civilians it will be 11 months. Details of appointment और eligibility दी है, उसमें आप देख सकते हैं जो Pharmacist की है वो 8 पोस्ट है, वेलोर के अंदर 2 है, अवधि के अंदर 1 है, तिरुमलाई के अंदर 1 है, कांचीपुरम के अंदर 1 है, विल्लुपुरम के अंदर 1 है, पुडुचेरी के अंदर 1 है और कुडलोर के अंदर 1 है। टोटल 8 वैकेंसी है। इसके लिए उन्होंने मांगा है तो या तो बी फॉर्म होना चाहिए या twelfth with diploma in pharmacy. So B pharm graduate भी इसे फिल कर सकते हैं और डिप्लोमा इन Pharmacy जिन्होंने 10+2 यानी ट्वेल्थ एग्जाम भी पास किया है फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी में, वो भी अप्लाई कर सकते हैं। उसके बाद आपको चाहिएगा मिनिमम 3 इयर्स एक्सपीरियंस चाहिएगा एज अ Pharmacist इस पोस्ट को अप्लाई करने के लिए। तो अगर आपके पास एज अ Pharmacist का एक्सपीरियंस है, अगर आपने किसी शॉप पे भी काम किया है तो भी आप इसे लगा सकते हैं। माइट भी अगर कोई बंदा गवर्नमेंट जॉब का एप्लीकेशन या एक्सपीरियंस नहीं लगाता है, लगाता है तो आपको प्रायोरिटी मिल जाएगी। तो आपके पास किसी शॉप का भी एक्सपीरियंस है तो आप उसे लगा सकते हैं। उसी के साथ देखिए आपकी एज की बात करें तो एज देखिए यहाँ मेंशन है 58, यानी यहाँ मैक्सिमम एज दिया हुआ है कि इस एज के बिलो अगर आप हैं तो आप अप्लाई कर सकते हैं। अगर आप 45 है तो भी अप्लाई कर सकते हैं, 55 है तो भी अप्लाई कर सकते हैं। जो पे स्केल आपको मिलने वाला है, यानी जो सैलरी आपको मिलने वाली वो मिलने वाली twenty eight thousand one hundred rupees. इसमें कुछ भी एक्स्ट्रा आपको नहीं मिलने वाला है क्योंकि ये कॉन्ट्रेक्चुअल पोस्ट है। अब टर्म्स एंड कंडीशन की बात कर लें तो इसमें मेंशन है देखिए person applying for the first time, तो अगर जो बंदा पहली बार इसको अप्लाई कर रहा है तो उसको 24 मंथ का गैप होना चाहिए कि वो सर्व कर सके जॉब के अंदर। जैसे इसमें मैक्सिमम एज 58 दी हुई है तो आपके पास एटलीस्ट 56 ईयर का एज का आप होना चाहिए कि आप दो साल इसमें जॉब कर सकें, ठीक है, क्योंकि 58 के बाद आप जॉब नहीं कर पाएंगे इसके अंदर। तो आपकी एज दो साल कम से कम छोटी होना चाहिए लास्ट डेट, लास्ट जो इसमें डेट मेंशन है उसके लिए। वैसे तो मुझे लगता नहीं कि 56 का कोई पर्सन इसको अप्लाई करेगा। सो, अगर आप बैचलर ऑफ Pharmacy अभी पास किए हैं या फिर आप फ्रेशर हैं तो आपके पास तीन साल का एक्सपीरियंस है तो आप डेफिनेटली इतनी उम्र के नहीं होंगे, तो आप आसानी से इसे फिल कर सकते हैं। अब आपको अप्लाई कैसे करना है, देखिए individual application for each post as per format available on E C H S dot G O V dot in duly affixed with passport size photo should be submitted in duplicate along with all supporting documents must reach station headquarter ECHS Fort Sand Chennai 09 on or before 10th January 2021। तो आपको जो form E C H S dot G O V dot in पर अवेलेबल है उसकी लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में भी देने वाला हूँ। तो उस फॉर्म को आपको डुप्लीकेट कॉपी यानी टू कॉपीज़ में फिल करना है, अपना पासपोर्ट साइज़ फोटोग्राफ लगाना है, सारी डिटेल्स फिल करनी है उसके अंदर, और उसके साथ जो सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट है, अगर आप एक सर्विसमैन हैं तो बहुत सारे डॉक्यूमेंट आपको एक्स्ट्रा लगाना हो, आप एक सर्विसमैन नहीं हैं तो जो डॉक्यूमेंट्स आपके पास अवेलेबल है जैसे Aadhaar card, PAN card, education certificate, registration certificate, computer course certificate, experience certificate, medical fitness certificates, तो ये आपको लगाना होंगे। उसके बाद मेंशन है देखिए candidates earlierly employed in E C H S और उनको किसी भी प्रकार कहीं निकाल दिया हो कभी तो वो अप्लाई नहीं कर सकते हैं इसके अंदर। और only those candidates meeting eligibility criteria and completed application form उन्हीं को शॉर्टलिस्ट किया जाएगा इंटरव्यू के लिए। उसके बाद कंप्यूटर क्वालिफाइड कैंडिडेट्स, अगर आपने डिप्लोमा इन कंप्यूटर एप्लीकेशन या post graduate diploma in computer education किया हो, कभी आपने कंप्यूटर का कोई सा भी कोर्स किया हो तो आप उसमें ज़रूर लगाएं, जिससे आपको एक्स्ट्रा प्रेफरेंस मिलेगा दूसरे कैंडिडेट से और आपको जॉब के लिए रख लिया जाएगा। No separate interview call letter will be sent. आपको जितना भी मिलना है वो ईमेल और मैसेज द्वारा ही मिलना है, टी ए डी ए नहीं मिलना है। उसी के साथ साथ अगर कुछ चेंजेस होते हैं इस नोटिस के अंदर तो आप ECHS की वेबसाइट पर जाकर देख सकते हैं।
सो, ये सारी डिटेल्स थी Pharmacist Vacancy की जो कि निकली है ex serviceman contributory health scheme. तो जो भी स्टूडेंट्स जॉब की तलाश में हैं और उनके पास छोटा मोटा एक्सपीरियंस है तीन साल का और वो किसी बड़ी गवर्नमेंट संस्था के अंदर कुछ एक्सपीरियंस लेना चाहते हैं इलेवन मंथ्स का, तो उन्हीं के लिए बहुत ही अच्छा जॉब है। एज़ पर माय सजेशन, जो चेन्नई के रहने वाले हैं या इंडिविजुअल इन विलेजेस के अंदर या प्लेस के अंदर रहने वाले लोग हैं जहाँ पर ये वैकेंसी निकली है, तो वो लोग इसे फिल करेंगे तो उनका एक अलग ही एक्सपीरियंस होने वाला है। वो सारी चीज़ें अच्छे से सीख पाएंगे और इलेवन मंथ का जॉब अच्छे से सक्सेसफुली कर पाएंगे, क्योंकि कॉन्ट्रेक्चुअल जॉब है और परमानेंट होने की कोई भी चांस नहीं है इसके अंदर। बट इन फ्यूचर ECHS में कोई वैकेंसी निकलती है then this experience will be counted. So better है कि अगर आप के पास कोई दूसरा एक्सपीरियंस है जो किसी काम का नहीं है तो आप ये जॉब का एक्सपीरियंस ले सकते हैं। Thank you so much. ऐसे ही और वीडियो देखने के लिए हमारे YouTube channel Pharma 4u को Subscribe करें और इस वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। Thank you so much.